नमस्कार दोस्तों, जय तु भारतम जय तु संस्कृतम। हाल ही में मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने एक रिपोर्ट जारी किया है जिसका नाम India Rankings 2020 है, जिसमें भारत के उच्च शिक्षण संस्थान, चाहे वो सरकारी या गैर सरकारी हों, उनको राष्ट्रीय स्तर पर रैंकिंग जारी किया है। आइए इसी क्रम में अगर हम देखते हैं कि 11 जून 2020 को केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग रूपरेखा NIRF के तहत देश में उच्च शिक्षा के संस्थानों की राष्ट्रीय स्तर पर India Rankings 2020 जारी किया है। अगर India Rankings 2020 की बात की जा रही है तो इसमें आठ क्षेत्र हैं: प्रबंधन, law, medical, architecture, engineering, pharma, college, विश्वविद्यालय की श्रेणियों में मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने पांचवी बार इस रिपोर्ट को जारी किया है। अब इसमें देखिए, पांचवी बार का मतलब इससे है कि ये पहली बार 29 सितंबर 2015 को जारी किया गया था। 2015 को अगर हम सभी क्षेत्रों के ओवरऑल संयुक्त रैंकिंग में देखेंगे कि जो टॉप फाइव इंस्टीट्यूट हैं उनमें किसका नाम आता है, तो बहुत बड़ा नाम आपके सामने आ रहा है आईआईटी मद्रास का। तो आईआईटी मद्रास जो है टॉप फाइव जो इंस्टीट्यूट है उसमें पहला स्थान है। दूसरे स्थान पे भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु का स्थान मिला है। तीसरा स्थान मिला है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान दिल्ली को, आईआईटी दिल्ली को। इसी क्रम में आगे देखेंगे कि जो चौथा स्थान है वो आईआईटी बॉम्बे को मिला है, आईआईटी बॉम्बे को चौथा स्थान और आईआईटी खड़गपुर को पांचवा स्थान। तो हमने यहाँ पे देखा कि जो टॉप फाइव इंस्टीट्यूट हैं उसमें पहला नाम आईआईटी मद्रास को, दूसरा आईआईएससी बेंगलुरु को, तीसरा स्थान मिला है आईआईटी दिल्ली को, चौथा स्थान आईआईटी बॉम्बे को और पांचवा स्थान आईआईटी खड़गपुर को। आगे इसी क्रम में देखते हैं कि जो टॉप फाइव यूनिवर्सिटीज़ हैं वो कौन-कौन सी हैं। तो यहाँ पे पहली जो यूनिवर्सिटी है उसका नाम क्या है, भारतीय विज्ञान संस्थान, Indian Institute of Science Bengaluru में जो है ये विश्वविद्यालय की श्रेणी में पहला स्थान पाए हैं। दूसरे स्थान पे है जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय जेएनयू, इसको दूसरा स्थान मिला है जो नई दिल्ली में है। आगे तीसरे नंबर पे बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बीएचयू वाराणसी में जो है इसको तीसरा स्थान मिला है। और चौथे नंबर में अमृता विश्व विद्यापीठम कोयम्बटूर में इसको चौथा स्थान विश्वविद्यालय की श्रेणी में और पांचवा स्थान जादवपुर विश्वविद्यालय जो कोलकाता में स्थित है इसको पांचवा स्थान मिला है। इंजीनियरिंग श्रेणी में अगर हम बात करते हैं तो इंजीनियरिंग श्रेणी के जो टॉप थ्री इंस्टीट्यूट हैं उसमें पहला नाम आईआईटी मद्रास का आता है, दूसरा नाम आईआईटी दिल्ली का आता है और तीसरा नाम आईआईटी बॉम्बे का आता है। इसी क्रम में अगर हम देखते हैं कि जो हमारे पास कॉलेज हैं उसमें टॉप थ्री इंस्टीट्यूट कौन-कौन से हैं, तो पहला नाम आता है मिरांडा हाउस नई दिल्ली में जो है, दूसरा नाम आता है lady Shri Ram college for women New Delhi में, इसको दूसरा स्थान मिला है और तीसरा स्थान हिंदू कॉलेज नई दिल्ली में जो है इसको तीसरा स्थान मिला है। इसी क्रम में आगे हम देखेंगे कि जो प्रबंधन मैनेजमेंट कैटेगरी है उसमें देखेंगे कि जो टॉप थ्री इंस्टीट्यूट है उसमें पहला नाम आता है I am Ahmedabad का, दूसरा I am Bengaluru का और तीसरा नाम आई I am Calcutta का आता है। तो ये तीन संस्थान हैं जो प्रबंधन श्रेणी में हैं। फार्मेसी श्रेणी में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे टॉप थ्री इंस्टीट्यूट जो है, पहला नाम आता है जामिया हमदर्द नई दिल्ली में है, दूसरा नाम आता है पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ में है और तीसरा नाम आता है National Institute of Pharmaceutical Education and Research जो मोहाली में है। इसी क्रम में अगर हम थ्री जो इस कॉलेज हैं कौन कौन से हैं, पहला नंबर आता है अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान All India Medical Science Institute जो है ये कहाँ पे है, नई दिल्ली में है, जिसका नाम एम्स के नाम से हम लोग जानते हैं। और दूसरा नाम आता है Post Graduate Institute of Medical Education and Research जो चंडीगढ़ में है, इसको दूसरा स्थान मिला है। और क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज बेल्लोर को तीसरा स्थान मिला है। अगर हम आर्किटेक्चर की श्रेणी में देखते हैं कि जो टॉप थ्री इंस्टीट्यूट हैं उसमें मिला है आईआईटी खड़गपुर को, दूसरा स्थान मिला है आईआईटी रुड़की को, तीसरा स्थान मिला है एनआईटी कालीकट को। आइए अब समझते हैं कि जो हमने अभी तक बताया उससे रिलेटेड एक प्रश्न है, प्रश्न का प्रश्न को हम समझेंगे और उससे उसका आंसर देने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे प्रश्न लिखा हुआ है कि 11 जून 2020 को केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग रूपरेखा NIRF के तहत देश में उच्च शिक्षा के संस्थानों के राष्ट्रीय स्तर पर इंडिया रैंकिंग्स 2020 जारी की है। अब इसी से संबंधित क्या है, कुछ कथन दिए गए हैं, इससे संबंधित निम्न कथनों पर विचार आपको करना है। तो जो पहला कथन है, कथन को आप पढ़िए, इसमें लिखा हुआ है कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने 15 अगस्त 2016 को राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग रूपरेखा की शुरुआत की थी। ये सही है कि गलत है, आपको कमेंट करना है। दूसरे नंबर पे सभी क्षेत्रों की ओवरऑल संयुक्त रैंकिंग में आईआईटी मद्रास को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है, मतलब पहले नंबर पे है। उसके बाद तीसरा जो है विश्वविद्यालयों की श्रेणी में अगर देखेंगे कि भारतीय विज्ञान संस्थान Indian Institute of Science Bengaluru को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है। तो यहाँ पे हमारे पास तीन कथन है। अब इन कथनों का उपयोग करके यहाँ पे एक कूट बनाया गया है कि केवल दो और तीन सही हैं, केवल दो और तीन सही हैं, केवल एक और दो सही है, और या तो उपरोक्त सभी सही हैं। तो आपका आंसर क्या है आप कमेंट बॉक्स में करिए। अगर यहाँ पे हम देखते हैं कि जो ये कथन दिए गए हैं, कथन में पहला आता है कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने 15 अगस्त 2016 को, ये डेट देखिए 15 अगस्त 2016 को राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग रूपरेखा NIRF की शुरुआत की थी। ऐसा नहीं है, ये डेट मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने किया, ये रैंकिंग रूपरेखा भी सही है, लेकिन ये डेट गलत है। डेट यहाँ पे क्या होनी चाहिए, 29 सितंबर 2015 की बात की जा रही है। तो 29 सितंबर 2015 को मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने क्या किया था? राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग रूपरेखा NIRF की शुरुआत की थी। इसी क्रम में अगर हम देखते हैं कि जो दूसरा है, दूसरा कथन, तो पहला कथन तो गलत हो गया। दूसरे कथन में देखते हैं कि सभी क्षेत्रों की ओवरऑल संयुक्त रैंकिंग में आईआईटी मद्रास को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है, तो ये कथन हमारा सही है। इसी क्रम में हम देखेंगे कि विश्वविद्यालय की श्रेणी में भारतीय विज्ञान संस्थान Indian Institute of Science Bengaluru को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है, तो ये भी सही है। तो हमारा जो आंसर होगा वो क्या होगा? केवल दो और तीन, मतलब इसमें दूसरा ऑप्शन हमारा सही है और तीसरा ऑप्शन सही है। I hope आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा, आपने यहाँ पे कुछ तथ्यों को जाना। आगे भी हम ऐसे करंट के टॉपिक लाते रहेंगे। तब तक के लिए थैंक यू.